Gharelu Upay में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं दिवाली के समय बही-खाते व अन्य खरीदारी का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त क्या है। अगर आप जानना चाहते हैं बही-खाते के लिए या किसी खरीदारी के लिए सर्वश्रेष्ठ समय या मुहूर्त क्या है, तो हमारे इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। दिवाली से पूर्व पुष्य नक्षत्र में बही-खाते लाने और मंगल खरीदारी का विधान है। इस बार रविवार तेईस अक्टूबर दो हज़ार सोलह को रवि पुष्य नक्षत्र होने के अत्यंत शुभ दिन है। पुष्य नक्षत्र रविवार को आठ बजकर अट्ठाईस मिनट से रात्रि से आरंभ होगा। रविवार आठ बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। रवि पुष्य में बही खाता तथा अन्य खरीदारी शुभ रहेगी। और अब मैं आपको बताने वाला हूं अशुभ समय कौन सा है। खरीदारी के लिए अशुभ समय कौन सा है, अगर आप पहले आप इसको जान लीजिए, उसके बाद आपको मैं खरीदारी की शुभ चौघड़ियाँ बताऊंगा। पहले आपको बताता हूं अशुभ अशुभ समय के बारे में। राहु काल शाम छह बजकर तीस मिनट से अठारह बजे तक रहेगा, अतः शुभ खरीदारी हेतु इस राहु काल को आपको टालना होगा। और अब आपको मैं बताने वाला हूं बही-खाता तथा खरीदारी का शुभ समय। लाभ की चौघड़ियां सुबह नौ बजकर बीस मिनट से दस बजकर पैंतालीस मिनट तक अमृत का चौघड़ी होगी। दस बजकर नौ बजकर बीस मिनट से दस बजकर पैंतालीस मिनट के बीच आपके लिए यह घड़ी लाभ की घड़ी चौघड़ी होगी और इस समय आप खरीदारी कर सकते हैं। अब अमृत की चौघड़ी सुबह दस बजकर पैंतालीस से बारह बजकर ग्यारह मिनट तक शुभ समय है। इस बीच में भी आप खरीदारी कर सकते हैं। शुभ का चौघड़ियाँ दोपहर एक बजकर सैंतीस मिनट से तीन बजकर तीन मिनट तक भी आप खरीदारी शुभ खरीदारी कर सकते हैं।
शुभ की चौघड़ियाँ शाम के समय पाँच बजकर चौवन मिनट से सात बजकर अट्ठाईस मिनट तक भी आप खरीदारी कर सकते हैं। अमृत की चौघड़ी रात्र में सात बजकर अट्ठाईस से तीन बजकर नौ बजकर सॉरी शाम रात्रि में सात बजकर अट्ठाईस मिनट से नौ बजकर तीन मिनट तक के समय भी आप शुभ खरीदारी कर सकते हैं। यह समय भी शुभ रहेगा आपकी खरीदारी के लिए। तो दोस्तों, हमने आपको इस वीडियो में कुछ शुभ घड़ियां बताई जिस समय आप शुभ खरीदारियां कर सकते हैं तथा अपने बही खाते को भी बैठा सकते हैं। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और इसे शेयर करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इसे शेयर करते हैं तो आपके फ्रेंड्स या आपके रिश्तेदारों को भी यह जानकारियाँ प्राप्त होंगी। अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव इस शुभ मुहूर्त से आ रहे हो, या दिवाली से, या धनतेरस से, या नरक चतुर्दशी से, या parewa से आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव आ रहे हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Gharelu Upay अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।